नमस्कार दोस्तों, smartdiyer में आपका स्वागत है। उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हमारे पास यहाँ पे तीन चेनसॉ मशीन्स है और तीनों जो है आपको गोल्डन बुलेट की कंपनी की तरफ से आता है। और ये तीनों मशीन जो है आप देख रहे हैं, ये तीनों भी नए मॉडल्स है। और इसमें आपको बता दें तो ये जो मशीन है जो कि आप ग्रीन कलर का देख रहे हैं और यहाँ पे जो ब्लू कलर का देख रहे हैं, ये थोड़े जो है पुराने टाइप के डिज़ाइंस में आपको आते हैं, यानी कि इसके पार्ट्स वगैरह आपको आसानी से मिल जाते हैं। और ये सबसे नीचे जो मशीन आपको दिख रहा है ये Razer मॉडल है उनका, जो कि बिल्कुल नया प्रोडक्ट है। तो अभी जो है हम इस मशीन को खोलने वाले हैं और हम आपको डिटेल में इसके बारे में बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं ये Chopper वाला मॉडल, जो कि आपको ग्रीन कलर में आता है। और ये जो मशीन है ये सबसे बेसिक मशीन है। ये इसका गाइड है, यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये आपको ग्रीन कलर में लिखा हुआ है, क्योंकि मशीन जो है ये ग्रीन कलर का है। और ये जो गाइड है ये इसका कवर के साथ आता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका एक मैनुअल आपको मिल जाता है, इसके कुछ टूल्स आपको मिल जाते हैं। इस टूल के लिए आपको कोई बैग वगैरह नहीं मिलता है। और ये इसका चेन है और आपको मिल जाता है इसका गार्ड। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सभी जो मशीन्स आते हैं उसी प्रकार आपको आता है। यहाँ पे ये जो है ये इसका लॉक है और ये इसका अनलॉक है। यहाँ पे आपको एक मिक्सिंग का बॉटल मिल जाता है। तो दोस्तों ये रहा गोल्डन बुलेट का Chopper वाला मॉडल। तो अभी हम बाकी दोनों मशीन को भी अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं आपको, बाद में इसके बारे में हम आपसे डिटेल में बात करेंगे। और दोस्तों ये जो मॉडल है ये Axer मॉडल है, जो कि एक प्रोफेशनल मॉडल है। दोस्तों ये जो है ये इसका गाइड है, जो कि आपको गोल्ड कलर में आता है। यहाँ पे जो लिखा है ये गोल्डन में लिखा है। तो दोस्तों मशीन के अंदर आपको क्या क्या मिलते हैं आप देख लीजिए। सबसे पहले आपको इसका मैनुअल मिलता है। दोस्तों ये इसका चेन है और ये वाला जो मशीन का जो चेन है और ये वाला जो मशीन का चेन है ये अलग अलग है। इसका जो टूल्स वगैरह आता है आपको ये एक बैग में आता है। और इसका जो डिज़ाइन है ये सभी जो है लगभग आपको मैट फिनिश में दिया है। दोस्तों ये इसका गार्ड है। तो दोस्तों यहाँ पर भी आपको एक मिक्सिंग बॉटल मिल जाता है। तो ये रहा गोल्डन बुलेट का प्रोफेशनल क्वालिटी का एक चेनसॉ मशीन। तो इसको भी हम रख देते हैं साइड में। तो दोस्तों फाइनली हम आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं इनका Razer मॉडल, जो कि एक अलग ही टाइप का एक मशीन है। और दोस्तों ये इसका गाइड बार है, जो कि आपको यहाँ पे व्हाइट कलर में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर भी बाकी मशीन्स की तरह आपको इसका यहाँ पे चेन भी मिल जाता है, मैनुअल भी मिल जाता है, इसका जो टूल्स है ये भी आपको मिल जाता है और इसका फाइनली जो गार्ड है ये भी आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर भी आपको मिक्सिंग बॉटल मिल जाता है। तो दोस्तों ये रहा गोल्डन बुलेट का Razer मॉडल, जो कि बिल्कुल नया प्रोडक्ट है पूरे भारत में। इस प्रकार का कोई भी मशीन इसके पहले नहीं आया है, क्योंकि इसके अंदर के जो भी पार्ट्स है ये थोड़ा अलग टाइप के पार्ट्स हैं, बाकी मशीन की तरह इसका डिज़ाइन नहीं है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे तीनों मशीन को भी साथ में रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं।
ये Chopper का मॉडल है, ये Axer मॉडल है और ये Razer मॉडल है। ये दोनों लगभग जो है एक ही प्रकार के मॉडल्स हैं। ये प्रोफेशनल ग्रेड का मशीन है, ये आपके डोमेस्टिक यूज़ के लिए बना है। और ये दो जो मशीन है ये लगभग आपको प्रोफेशनल ग्रेड के एक क्वालिटी में आपको आ जाते हैं। ये वाला जो है ये आपके डोमेस्टिक के यूज़ के लिए बनाया है मशीन को। तो दोस्तों ये वाला जो मशीन है ये Chopper का सीरीज़ है इनका। यहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं आप देख लीजिए। ये इसका स्विच है, अगर नीचे है तो ये बंद हो जाता है, अगर आपको चालू करना है तो आपको उसको ऊपर रखना है। और ये वाला जो बटन है ये इसका ट्रिगर है और ये जो है ये इसका ट्रिगर का लॉक है। अगर आपको इसको लॉक करना है तो आप इस बटन को दबाएंगे और इसको यहाँ पे दबा देंगे, ये अपने आप जो है लॉक हो जाता है। तो अगर आपको अनलॉक करना है तो आप फिर से जो है यहाँ पे ट्रिगर को दबा सकते हैं। और दोस्तों आपको यहाँ पे इन्होंने प्राइमर पंप दिया है ताकि जो है आपके जो मशीन को स्टार्ट होने का जो प्रोसीजर है थोड़ा सा जल्दी हो सके। और ये जो है ये इसका चोक है, इसके अंदर जो है इसका फ़िल्टर है। फ़िल्टर को हम आपको खोल के दिखाने वाले हैं जल्दी। तो ये इसका फ़िल्टर है, देख सकते हैं आप। ये इसका कार्बोरेटर है। तो मशीन जो है साइड से कुछ इस प्रकार का आपको दिखता है। यहाँ पे आगे जो है इसका साइलेंसर है। तो दोस्तों ये रहा गोल्डन बुलेट का Axer मॉडल, इसको हम करीब से देख लेते हैं। इसका जो डिज़ाइन है ये बिल्कुल अलग है, उस प्रकार के मशीन में इसका डिज़ाइन नहीं आता है। ये बहुत ही स्टैंडर्ड टाइप का डिज़ाइन है इनका। यहाँ पर भी आपको प्राइमर पंप मिल जाता है। ये इसका चोक है। यहाँ पे जो है एक आपको स्विच दिया है। यहाँ पे जो स्विच आपको मिलता है ये थोड़ा अलग है। ये वाला जो स्विच है ये अलग है। ये जनरली जो है चालू ही रहता है। अगर आपको बंद करना है तो आपको इसको दबा के रखना है, तब जो है ये मशीन बंद होता है। ये यहाँ पे जो है ये रुकता नहीं है। तो दोस्तों इस मशीन का एक खासियत ये है कि इसका जो पेट्रोल का जो टांकी है और इसका जो कैपेसिटी है ये आपको 650 ml है। उसका जो कैपेसिटी है ये 550 ml का पेट्रोल आप उसमें भर सकते हैं। और ये वाला जो मशीन है इसमें भी आप 550 ml का पेट्रोल भर सकते हैं। इसमें जो है आपको 100 ml जो पेट्रोल है ये ज़्यादा भरता है। और दोस्तों इसका जो यहाँ पे स्टार्टर है, इसका जो कवर है ये आपको एल्यूमिनियम में मिलता है। और बाकी जो मशीन है वहाँ पे और यहाँ पे इसका कवर जो है आपको प्लास्टिक में मिलता है, क्योंकि ये जो है लगभग आपको प्रोफेशनल क्वालिटी में आपको मिल जाता है। यहाँ पे हैंडल के ऊपर इन्होंने ग्रिप वगैरह दिए हैं। और ये जो पूरा इसका जो पेंट फिनिश है ये सभी जो है ये मैट है, देखने में बहुत अच्छा लगता है, पकड़ने में बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों बाकी मशीन की तरह यहाँ पे इसका ट्रिगर है। तो अभी जो है हम आपको इसका फ़िल्टर खोल के दिखाने वाले हैं। फ़िल्टर खोलने का जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है। ये इसका ढक्कन आसानी से ओपन हो जाता है। ये इसका पेपर का फ़िल्टर है। तो दोस्तों मशीन जो है साइड से कुछ इस प्रकार का आपको दिखता है। यहाँ पे इसका पेट्रोल का ढक्कन है। और इन तीनों मशीन में आपको 260 ml का आपको यहाँ पे ऑयल भरता है, जो कि आपके चेन को लुब्रिकेशन देता है। और यहाँ पे जो इसका जो रस्सी खींचने का जो इसका सेटअप है, यहाँ पे आपको रबर वगैरह दिया है, तो पकड़ने में बहुत ही आसानी होती है, सॉफ्ट महसूस होता है आपको। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका साइड व्यू।
तो यहाँ पे आप इसका बोर का जो फिन्स आप देख सकते हैं, इसमें जो है फिन्स कम है और इसमें जो है फिन्स ज़्यादा है। मतलब ये प्रोफेशनल ग्रेड का ये मशीन है, तो ये जल्दी जो है बोर को कूलिंग भी देता है। क्योंकि आप यहाँ पे जो है उतना देर तक इस मशीन को चलाने वाले तो नहीं है, क्योंकि आप इस मशीन को आपके डोमेस्टिक यूज़ के लिए ले रहे हैं। ये आप मशीन लेते हैं आपके प्रोफेशनल यूज़ के लिए, तो ये मशीन गर्म होता है तो उसको जल्दी कूलिंग देने के लिए यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने जो है यहाँ पे आपको फिन्स दिए हैं इस बोर के ऊपर। तो यहाँ पे इसकी केसिंग है जो कि ब्लैक कलर में आपको आता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका गाइड है, यहाँ पे आपको गोल्डन में आपको लिखा हुआ है गोल्डन बुलेट। और फाइनली दोस्तों हम यहाँ पे अभी बात करने वाले हैं इस मशीन के बारे में, जो कि एक बिल्कुल नया प्रोडक्ट है ये पूरे चेनसॉ के डिज़ाइंस में। और इस मशीन में एक खासियत यह है कि आपको जो है यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्रांसपेरेंट कलर का यहाँ पे आपको प्लास्टिक दिया जाता है। हालांकि यहाँ पे जो है आपको जो है प्लास्टिक का ही मिलता है, लेकिन ये जो है ये थोड़ा ब्लैक कलर में आपको मिल जाता है, ये आपको थोड़ा ट्रांसपेरेंट क्वालिटी का मिलता है। तो दोस्तों इस मशीन का यहाँ पे आप फिल्टर देख सकते हैं, जो कि आपको जो इस मशीन में आपको फ़िल्टर मिलता था बिल्कुल उसी प्रकार के इसमें भी आपको फ़िल्टर मिलता है, जो कि आपको पेपर का आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेपर का इसका फ़िल्टर है। और ये जो फ़िल्टर है ये आपको आसानी से मिल जाता है आपके लोकल मार्केट में। इसका जो कार्बोरेटर का डिज़ाइन वगैरह है थोड़ा सा अलग है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया ये जो मशीन है ये पूरे भारत में पहली बार यहाँ पे लॉन्च हुआ है इस प्रकार के डिज़ाइन में। तो इस मशीन का एक फीचर मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे एक आपको ट्रांसपेरेंट टंकी दिया है ताकि आप ये जान सकते हैं कि आपके मशीन के अंदर पेट्रोल कितना है। और ये जो चीज़ है ये आपको बाकी किसी भी मशीन में आपको नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको प्राइमर पंप नहीं दिया है, इसलिए कि इस मशीन के लिए प्राइमर पंप की कोई भी आवश्यकता नहीं है। तो दोस्तों अभी हम ये करने वाले हैं कि इन तीनों मशीन में जो है इसका जो आपको गाइड के लिए जो ऑयल लगता है उसको हम भर देंगे पहले, उसके बाद यहाँ पे आपको पेट्रोल भर के इस मशीन को स्टार्ट करके दिखाने वाले, तीनों मशीन को हम आपको स्टार्ट करके दिखाने वाले। तो सभी मशीन में जो है 260 ml का आपको ऑयल यहाँ पे भरता है। और ये जो हम ऑयल आपको यहाँ पे भर के दिखाने वाले हैं ये इसी मशीन के लिए बनाया है। आप आपके लोकल मार्केट में इस ऑयल को ले सकते हैं। अगर आप वहाँ पे guide and bar chain oil बताएंगे तो आपको ये ऑयल मिल जाता है। ये जो ऑयल है इसका हंड्रेड रुपीज़ लगता है आपको एक लीटर के लिए। और अगर आपके एरिया में इस प्रकार का ऑयल नहीं मिलता है तो आप जो है आपके जो इंजन का ऑयल आता है, जो कि सस्ता वाला फोर्टी का ऑयल आता है, उसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। आइए आइए नहीं इसे टू सिक्सटी एम एल बढ़ता।
तो दोस्तों आपने देखा हम तीनों मशीन में जो है इसका जो लुब्रिकेशन का ऑयल लगता है चेन का, उसको हमने यहाँ पे भर दिया है। तो अभी हम पेट्रोल भरने वाले हैं इस मशीन में। तो आपको एक लीटर के पेट्रोल में आपको 40 एमएल का आपको टू टी ऑयल आपको डालना होता है। अगर आप पहली बार मशीन चलाते हैं तो आप जो है थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे दो लीटर का एक बॉटल है जिसको हम पहले ही पेट्रोल पंप में मिक्स करके लेके आते हैं। आपको मिक्स करना है टूटी का ऑयल, दूसरा कोई भी आपको इंजन ऑयल यहाँ पे मिक्स नहीं करना है। तो हमने यहाँ पे पहले ही 60 एमएल का ऑयल डाला हुआ है डेढ़ लीटर के पेट्रोल में। तो हम यहाँ पे पहली बार इस मशीन को चालू कर रहे हैं तो हम थोड़ा सा जो है ज़्यादा ऑयल यहाँ पे डालने वाले हैं। तो हमने जो है यहाँ पे लगभग 45 ml का ऑयल डाला है एक लीटर के पेट्रोल के लिए। तो दोस्तों ये जो मशीन आप देख रहे हैं ये Axer मॉडल है। इसका जो टांकी आता है आपको 650 ml का आपको आता है। बाकी दोनों मशीन में से आपको 100 ml ज़्यादा इसमें पेट्रोल बढ़ता है। तो सबसे पहले हम जो है अभी Chopper मशीन को स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले इसको दबाना है जब तक यहाँ पे प्रेशर क्रिएट ना हो। तो अभी हमने इस चौक को ऑन किया है और इस मशीन जो है इसका स्विच हमने ऑन कंडीशन में रखा है। अभी हम इसका जो रस्सी है उसको खींचने वाले हैं। तो अभी हम स्टार्ट करके आपको दिखाने वाले हैं ये इनका Axer मॉडल जो कि एक प्रोफेशनल मॉडल है। तो इसमें भी आपको पंप आता है जो कि प्राइमर पंप होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसके अंदर पेट्रोल भर देंगे पंप करके। तो मशीन जो है पहले ही ऑन कंडीशन में है। हमको इस स्विच को दबाना है सिर्फ मशीन को बंद करने के लिए। चौक हमने ऑन किया है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इसका पेट्रोल का विंडो है, पेट्रोल कितना है यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये जो फीचर है ये आपको बाकी मशीन्स में नहीं मिलता है। और फाइनली जो है हम इस यूनिक मशीन को आपको स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं। तो इसमें कोई आपको प्राइमर पंप नहीं आता है, सीधा हम इसके जो चौक है उसको खींचने वाले हैं। मशीन को हमने ऑन पे रखा है और अभी हम इस मशीन को स्टार्ट करके दिखाने वाले हैं। करा सर। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ से जो है ऑयल नीचे आ रहा है। तो ये जो ऑयल है ये एक्चुअली जाता है आपके गाइड के थ्रू आपके चेन में लुब्रिकेशन देने के लिए। तो हमने यहाँ पे कोई भी गाइड नहीं डाला है, इसके लिए जो ऑयल है ये अभी नीचे गिर रहा है। तो दोस्तों आपने इसका जो साउंड सुन लिया, इसका जो साउंड है थोड़ा अलग है और इसका जो साउंड है ये लगभग आपको एक बाइक की तरह आपको आता है साउंड। और इसका जो साइलेंसर का जो पोजीशन है, ये इसका जो एग्जॉस्ट का जो पाइप है थोड़ा इस साइड में है, इसमें जो है ये सीधा है। तो इसका जो साउंड है थोड़ा सा अलग है, लगभग आपका जो रेसिंग मोटरसाइकिल आता है उसी प्रकार के इसका लगभग साउंड है।
तो दोस्तों मैंने इसके पहले आपको बता दिया जो ऑयल है चेन का लुब्रिकेशन का यहाँ से आता है। तो इसको आपको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे एक स्क्रू दिया है, इसको आप थोड़ा ज़्यादा या कम करके जो आपको जितना आपको लुब्रिकेशन लगता है उतना आप यहाँ पे सेटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वाला जो हिस्सा है ये आपको सभी मशीन में अलग से मिलता है। ये आपका लगभग जो है आपके चेन के प्रोटेक्टर के लिए होता है, मतलब पेड़ वगैरह जो है इसके आगे नहीं जाएंगे, इसलिए ये चीज़ दिया जाता है। ये आपको इसके बैग में मिलता है। ये बिठाने के बाद ये जो है हम इसके ऊपर जो चेन है उसको हम लगा देते हैं। तो एक चीज़ मैंने यहाँ पे तीनों मशीन को स्टार्ट करने में नोटिस किया है। पिछले साल मैंने एक गोल्डन बुलेट का मशीन का मैंने एक रिव्यू किया था, तो उसका रस्सी खींचने का सेटअप था वो थोड़ा हार्ड था। ये जो है ये बिल्कुल सॉफ्ट है, आपको कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होती है, कोई भी इस मशीन को आसानी से स्टार्ट भी कर सकता है। तो दोस्तों अभी हम जो है इस मशीन के अंदर जो है इस गाइड को और इस चेन को फिट करने वाले हैं। तो अगर आपको इसके बारे में डिटेल में वीडियो चाहिए तो उसका जो लिंक है मैं आपको देने वाला हूँ। इसके डेढ़ साल पहले मैंने एक इसी मशीन का मैंने एक वीडियो बनाया था गोल्डन बुलेट का, उसको अगर आप देखेंगे तो आपको थोड़ा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है कि आपको चेन वगैरह कैसे बिठाना है। हम दोबारा इस चीज़ को बता के हम आपको बोर नहीं करने वाले। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे मेरे लेफ्ट हैंड में Axer मॉडल है और ये जो है ये इसका Razer मॉडल है। तो ये जो इसका Weight है ये 5.5 kg है, नेट Weight है विदाउट पेट्रोल और ऑयल। और ये जो है ये आपको 5.25 kg में आपको आता है। और एक जो मैंने आपको मॉडल दिखाया जो कि Chopper मॉडल है ग्रीन कलर का, वो आपको 5 kg का आता है।
तो दोस्तों आपने देख लिया, हमने तीनों मशीन को भी एक साथ यूज़ किया है। तो ये जो Chopper मॉडल है और ये जो Razer मॉडल है और ये जो Axer मॉडल है, तो आपको कौन सा लेना चाहिए ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। अगर आप एक डोमेस्टिक यूज़ के लिए यानी कि आपके घर के यूज़ के लिए मशीन ले रहे हैं तो आप इस वाले मशीन को ले सकते हैं। और इसका जो Power है ये 3.15 HP है, जो कि आपके लिए काफ़ी होता है। और इन दोनों मशीन का जो Power है ये 3.35 HP होता है, यानी कि 0.2 HP जो है इससे ज़्यादा है इन दोनों Machines पे। तो अगर आप एक प्रोफेशनल है तो आप इन दोनों में से एक मशीन को आप चूज़ कर सकते हैं। ये Axer मॉडल है, ये बहुत पहले से ये रन हो रहा है देश में। ये जो मशीन है ये बिल्कुल नया प्रोडक्ट गोल्डन बुलेट ने लॉन्च किया है। सबसे पहले ये भारत में गोल्डन बुलेट ने लॉन्च किया है। इसमें कितना पेट्रोल बचा है ये आप इसका जो ट्रांसपेरेंट टांकी है यहाँ से आप देख सकते हैं। ये सुविधा जो है आपको बाकी Machines में या दूसरे कोई भी ब्रांड के Machines में नहीं मिलता है, सिर्फ गोल्डन बुलेट में आपको ये चीज़ मिलता है। और इसका जो आवाज़ आपने सुन लिया थोड़ा सा अलग है, बाकी मशीन की तरह नहीं है। ये थोड़ा आपको रेसिंग मोटरसाइकिल का थोड़ा सा उसमें आपको एक तंपू मिल जाता है। दोस्तों अगर आपको ये नहीं पता हो, मैं आपको पहले बता दूं, ये इसका गार्ड है। आपको कभी भी मशीन चलाते समय इस टाइप में आपको इसको पकड़ के ऐसे नहीं रखना है। ये आपके किक बैक के प्रोटेक्शन के लिए होता है। अगर ये ब्लेड जो है किक बैक करता है तो इस प्रकार से ये जो लॉक है ये आपके क्लच को पकड़ लेता है। उसके बाद आपका जो चेन है ये घूमता नहीं है। तो इसके बारे में मैंने डिटेल में आपको दूसरे वीडियो में आपको कहा है। इसका लिंक जो है मैंने आपको दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो उसको भी एक बार देख सकते हैं। चेनसॉ के बारे में आपको थोड़ा सा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाला है उस वीडियो में। तो वीडियो आपको कैसा लगा ये आप हमको बताएं कमेंट्स में। तो आपको इन तीनों मशीन में से कोई भी मशीन के बारे में आपको पूछना है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट में, हम आपको ज़रूर रिप्लाई देते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप आपका ख्याल रखें। Thank you, have a great day, bye.